क्या आप एक वोड़ मशीनिस्ट हैं और आप आस्ट्रेलिया में काम करने, रहने या स्टडी करने के इचुक हैं? अगर हाँ, तो ये वीडियो आपके लिए हैं. इस वीडियो में, हम आपको आस्ट्रेलिया में वोड़ मशीनिस्ट के करियर स्कोप और प्रोफाइल से though रवी का हार्दिक स्वागत है. आस्ट्रेलिया में प्रोफेशनल्स के लिए स्किल्ज और करियर स्कोप पर हमारी विडियो सीरीज में हम एक नए विडियो के साथ फिर से हाजिर हैं. इस वीडियो में हम वोड मशीनिस्ट से एक Australia I Amplier की जॉब प्रोफाल से संबंधित अपेक्षाओं के बारे में जानेंगे हम वोड मशीनिस्ट के लिए उप्योग तोन इंडस्ट्री सेक्टर्स को देखेंगे यहां वोड मशीनिस्ट को नौकरी के लिए आसान तथा अच्छे अवसर प्राप्त हो सकते हैं हम वोड मशीनिस्ट के प्रोफाल पर Australia में काम करने के लिए न्यून्तम एज्यूकेशन और एक्स्पीरियन्स की जरूरतों को भी देखेंगे हम यह भी देखेंगे कि आपके प्रोफाल के लिए स्किल लेवल, लाइसन्स और रेजिस्ट्रेशन की क्या जरूरते हैं हम वोड मशीनिस्ट के प्रोफाल पर काम करने वाले पुरुष तथा महिलाओं की जेंडर रेशियो और मुख्या यू वर्ब पर भी चर्चा करेंगे करन्ट जॉब ओपनिंग्स, पिछले पांच सालों का अनालिसिस, फ्यूचर एक्सपेक्टेशन्स और करियर स्कोप भी इस वीडियो में चर्चा का विशय रहेंगे हम बोर्ड मशीनिस्ट के ओसतन सापताहिक वकावर्ज और वेज रेट या तंखवाह की भी चर्चा करेंगे वीडियो के एंड में हम आपको अलग-अलग वीजा ओप्शन्स के बारे में बताएंगे जिन में मुख्य हैं आस्ट्रेलिया में काम करने, पर्मनेंट रेजिदेंसी पाने और इस प्रोफाल पर आस्ट्रेलिया में पढ़ाई करने के वीजा ओप्शन्स तो पूरी जानकारी पाने के लिए वीडियो के अंग तक हमारे साथ बने रहे अब आपका और समय न लेते हुए आईए शुरू करते हैं चलिए सबसे पहले नजर डालते हैं आपके प्रोफाल दिस्क्रिप्शन पे आस्ट्रेलिया में हर व्यवसाय के लिए एक सपश्ट तथा सुलजा हुआ प्रोफाल दिस्क्रिप्शन बनाया गया है जिसे एक कोड के द्वारा नामांकित किया जाता है। इस कोड को अस्ट्रेलिया न्यूजीलिन स्टांडर् क्लासिफिकेशन ओफ उक्यूपेशन या ANZSCO कोड कहा जाता है। यह ANZSCO Code आपको किसी भी प्रोफेशन में आपकी जिम्मेदारियां तथा जॉब रोल के बारे में जानकारी देता है। Australia की राष्ट्रिय स्टेटिस्टिक्स एजेंसी, Australian Bureau of Statistics, ABS in Codes के रिचता है। और ABS के द्वारा ही इन Codes को समय समय पर evaluate और revise किया जाता है। तो चलिए अब आपके व्यवसाई के ANZSCO Profile Definition के बारे में जानते हैं। वुड मशीनिस्ट के प्रोफाइल का ANZSCO Code 394213 है। ABS के ओरिजिनल कॉंटेंट की authenticity को बरकरार रखने के लिए प्रोफाइल डिस्क्रिप्शन और कुछ दूसरे तथ्यों को हम यहाँ इंगलिश भाशा में ही दिखाएंगे ताकि उनकी originality और integrity बनी रहे। वुड मशीनिस्ट कट्स, प्लेंज, टर्न्स, शेप्स और सांड्स वुड्स टॉक्टू स्पेसिफिकेशन्सुटू अस्ट्रेलिया में ऐसे बहुत से इंडस्ट्री सेक्टर्स हैं जहां आपके प्रोफाइल के कैंडिडेट्स के लिए रोजगार के अच्छे अवसर हैं आईए एक बार कुछ जरूरी जॉब सेक्टर्स और इंडस्ट्री पर नजर डालते हैं। वुड मशीनिस्ट के प्रोफाइल पर काम करने वाले ज्यादातर कैंडिडेट्स मुख्य रूप से मैनुफाक्चरिंग, रीटेल ट्रेड और कंस्ट्रक्शन में कारे रत हैं। आस्ट्रेलिया में अलग-अलग व्यवसायों में आवश्यक्ता के हिसाब से Employees की शिक्षा से जुड़ी विभिन मांगे हो सकती हैं। और आपका Skill Level Australian Bureau of Statistics के हिसाब से तै होता है। एक Wood Machinist के Profile पर काम करने के लिए आपके पास AQF Certificate IV या बराबर की अन्य योगिता जरूरी है। और Wood Machinist का Skill Level 3 है। और न्यूजीलेंड के हिसाब से इस ग्रुप के Job Level में AQF Certificate IV और Higher Qualification की जरूरत होती है। इसके इलावा कुछ केसेज में Educational Qualification की जगह पर आपका 3-5 वर्ष का संबंधित Experience भी काम आ सकता है। अन्य कुछ मामलों में आपको Experience के साथ On-Job Training की जरूरत भी हो सकती है। अगर आप Australia में Skilled Immigration Visa के लिए Application फाइल करते हैं तो आपको Migration Skills Assessment की जरूरत रहती है। जो आपके Profile के हिसाब से अलग-अलग Assessment Bodies के जरूरत की जाती है। हर Assessment Body का अपना अलग Assessment Priteria और Experience की अलग-अलग जरूरते होती है। अगर आप Word Machinist के Profile पर Skill Assessment फाइल करना चाहते हैं तो आपको एक वश Experience की जरूरत है। यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात यह है कि Experience की ये Requirements सिर्फ Skill Assessment के लिए मान्य है। परंतु Employees की जॉब के लिए Experience Requirements इससे अलग हो सकती है। आइए अब जानते हैं कि आपके काम में आमूमन किस उम्र के लोगों की ज्यादा हिस्सेदारी है। Australian Bureau of Statistics के लेटिस्ट सर्वे के हिसाब से आपके प्रोफाइल पर जॉब करने वाले लोगों का में एज ग्रूप में तालिस से चाववन वर्ष है और औसतन आयू अर तालिस साल है। जैसा कि आप जानते ही है कि अलग-अलग व्यवसायों में पूरुशों और महिलाओं की गिंती तथा रेशियो काम के हिसाब से अलग-अलग होती है। तो आईए अब आपके प्रोफाइल में पूरुश तथा महिलाओं की जेंडर रेशियो पर नजर डालते हैं। वुड मशीनिस्ट में महिलाओं का 15.4 प्रतिशत हिस्सा है। आस्ट्रेलिया में ज्यादातर प्रोफाइल में काम करने का नियत समय एकसा नहीं है और ज्यादातर स्किल्ड वरकर्स फुल टाइम या पार्ट टाइम बेसिस पर काम करते हैं। फुल टाइम या पार्ट टाइम काम करने पर, आपका वेतन हफते या घंटों के हिसाब से टे किया जाता है अगर हम आपके profile की बात करें तो, Wood Machinist के profile के 15.4 लोग फुल टाइम काम करते हैं इस फील्ड में फुल टाइम काम करने वालों के लिए हफ़ते में एवरेज काम करने का टाइम 49.2 गहंटे हैं जॉब ओपनिंग्स की गिंती, कम्पनी टर्नोवर और एम्पलॉइमेंट ग्रोथ के उपर निर्भर करती है पिछले पांच सालों तक के स्टेटिस्टिक्स के हिसाब से इस फील्ड में एक्सपेक्टिड जॉब ओपनिंग्स पांच हजार है वुड मिशीनिस्ट के केस में यह गिंती औसतन सत्र पर है ऐसा माना जा रहा है कि आने वाले कुछ वर्षों में यह अंग का अच्छी वृद्धी दर प्राप्ट कर सकता है औस्ट्रेलिया में कुछ ऐसे काम है जहां एप्लिकेंट्स को अपने प्रोफाइल से जुड़े लाइसेंसिंग बॉडी से लाइसेंस तथा रेजिस्ट्रेशन लेने की ज़रूरत होती है अगर हम वोर्ड मशीनिस्ट के प्रोफाइल की बात करें तो इस प्रोफाइल के लिए हमें लाइसेंस तथा रेजिस्ट्रेशन की कुछ केसेंस में ज़रूरत नहीं है अब हम सबसे महत्वपूर्ण फाक्टर एवरेज वीकली अर्निंग को स्टड़ी करेंगे अस्ट्रेलिया में सभी व्यवसायों की ओसतन सापताहिक आए तेरा सो अस्ट्रेलियाई डॉलर्स है ABS के हालिया सवे के मुताबिक वूड मशीनिस्ट का ओसतन सापताहिक वेतन टैक्स डिडक्शन से पहले 852 अस्ट्रेलियाई डॉलर्स है जिसमें से आपके Salaries Lab के अनुसार Tax की कटोती करी जाती है अगर आप किसी भी स्ट्रीम में Permanent Residency के लिए Application File करना चाहते हैं तो Process शुरू करने के लिए पहला कदम Migration Skill Assessment है इसके अलावा कुछ केसे में, जैसे Work Permit या अपनी पढ़ाई खत्म करने के बाद Professional Year शुरू करने के लिए आम तोर पर Migration Skill Assessment के Positive Result की जरूरत होती है अस्ट्रेलिया में विभिन Profile Categories के लिए अलग-अलग Assessment Bodies हैं वुड मशीनिस्ट के लिए Migration Skill Assessment, Trades Recognition Australia, टरक के द्वारा की जाती है अगले सेक्शन में हम आस्ट्रेलिया में जॉब के लिए अपलाई करने और नौकरी पाने के कुछ जरूरी स्टैप्स के बारे में चर्चा करेंगे हम सबसे ज्यादा मशहूर तथा जाने माने जॉब पोर्टल को भी देखेंगे यहाँ आप अपने प्रोफाइल से जुड़े विभिन रोजगारों के लिए मौजूदा आप्शन को देख सकते हैं लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर आपको अभी तक ये विडियो पसंद आई है तो आप हमें सब्सक्राइबर टारगेट 50,000 चैलेंज को हासिल करने और जीतने में हमारी मदद करें क्रिप्या अभी इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वर्ष के अंध तक 50,000 सब्सक्राइबर्स को अचीव करने के हमारे लक्षे को प्राप्त करने में हमारी मदद करें हम आपके सहयोग की सराहना करते हैं और अगर हमें इस वीडियो पर 100 लाइक्स मिलेंगे तो हम आपके लिए इस प्रोफाइल के PR प्रोसेस और विज़ा फाइलिंग पर एक डिटेल्ड वीडियो बनाएंगे इसके इलावा हमें कमेंट में ये जरूर बताएं कि आप इस सीरीज में नेक्स्ट वीडियो किस विशे पर देखना चाहते हैं क्या आप आस्ट्रेलिया में नौकरी के लिए ओनलाइन या ओफलाइन अप्लाइन करना चाहते हैं? अगर आप फिलहाल आस्ट्रेलिया में हैं या फिर इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल या किसी अन्य जगह से भी किसी आस्ट्रेलियन जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, तो एक प्रोफेशनल के रूप में आपके लिए सबसे कठिन कार्य, जॉब आप्शिन्स धूनन तथा ओनलाइन, ओफलाइन इंटिव्यूस के लिए तयारी करना, अपना बायोडिता तथा रूज्यूम तयार करने से पहले, आपको यह समझना चाहिए कि आस्ट्रेलियन इंप्लॉयर वास्तव में आपसे क्या एक्सपेक करता है, एक अच्छी तरह से तयार किया गया अन्य उमीद्वारों से श्रेष्ट दिखा सकता है, सक्रिय भाशा, कीवर्द्स और कुछ शोटे बदलावों का सही जोर किसी भी आम रिज्यूम को विजेता में बदल सकता है, अगर आप एक प्रफेशनल ऑस्ट्रेलियन स्टाइल रिज्यूम तयार करना चाहते हैं, तो आप हमारी एक्सपर्ट रिज्यूम राइटिंग टीम की सेवाएं ले सकते हैं, या हमारी रिज्यूम से संबंधित विडियोज को देख सकते हैं, जिसमें ऑस्ट्रेलियन स्टाइंडर्स के हिसाब से एक परफेक्ट रिज्यूम लिखने की जानकारी उपलब्ध है, के लिए आपके लिए सही नौकरी ढूंड सकता है, इसके इलावा आप हमारी टीम के साथ अपना सीवी भी साज़ा कर सकते हैं, जिससे आप डिरेक्ट एम्प्लॉयर्स और एम्प्लॉयमेंट एजेंसियों के हमारे वाल्योबल नेटवर्क को आपके लिए उप्युक्त डाउनलोड करें जहां आप अपनी प्रोफाइल के लिए उस्ट्रेलिया में सबसे सूटबल इम्प्लॉयमेंट का अवसर पाने के लिए उनलाइन अप्लाई कर सकते हैं, अब हम ऑस्ट्रेलिया के पर्मनेंट रेजिदेंसी या वर्क पर्मिट्स पाने के लिए विजा सबक्लास इसको मुख्य रूप से निमनलिखित काटेगरीज में डिवाइट किया गया है जो हैं, स्किल्ड माइग्रेशन विजर्स, सबक्लास 189 यो की पर्मानेंट रेजिदेंसी पाने की डाइरेक्ट सबक्लास है, स्टेट या रीजिनल नॉमिनेशन विजर्स, स सबक्लास 190 और 491 यो स्टेट नॉमिनेशन के द्वारा पी आर तथा टी आर पाने के रास्ते हैं, पर्मानेंट रेजिदेंस, स्किल्ड रीजिनल विजर्स, सबक्लास 191 और 887 यो की 491 तथा 489 की कंटिनुएटी में पी आर पाने के रास्ते हैं, एम्प्लोय स्पॉनसर्ड विजर्स सबक्लास 186, 187, 482 और 457 जिनके द्वारा आप एम्प्लोय से सीधी स्पॉनसर्शिप या नॉमिनेशन के थ्रू पी आर तथा वक्परमिट प्राप्ट कर सकते हैं, बिजनस इनिवेशन, इन्वेस्टमेंट और अंट्रप्रेनियू स्ट्रीम विजर्स सबक्लास 186, 188 और 188 जिसके द्वारा आप किसी व्यवसाय में इन्वेस्ट करके या फिर किसी इनोवेटिव आइडिया, यो कि आस्ट्रेलिया को एकनॉमिकली तथा सोशली हेल्प कर सके के द्वारा पी आर तथा वक्परमिट प्राप्ट कर सकते हैं, कुछ स्पेसिफिक टागेट सेक्टर्स के लिए ग्लोबल टालेंट विजा और सबक्लास 476 स्किल्ड रेकिगनाइज़ ग्राजुएट विजा एक अन्य विकल्प है, इन में से ज्यादा तर वीजा आप्लिकंट्स को काम करने का अवसर देते हैं और आस्ट्रेलिया में हमेशा के लिए सेटल होने का मार प्रदर्शित करते हैं, हाला कि ये वीजा आम तोर पर उपलब्ध तो रहते हैं लेकिन हर ओक्यूपेशन के लिए हमेशा खुले नहीं होते हैं, तो अगर आप देखना चाहते हैं कि वोड मशीनिस्ट के प्रोफाइल के लिए कौन से वीजा सबक्लास से इस खुले हैं, त इस सीरीज में आपको वोड मशीनिस्ट के लिए पर्मनेंट रेजिदेंसी फाइल करने की स्टेप बाइ स्टेप जानकारी मिलेगी, वीडियो में अब चर्चा करने वाली अगली बात आस्ट्रेलिया में स्टड़ी और सेटल होने के लिए उपलब्ध वीजा विकल्प और वीजा सब काटेगरीज हैं, तो आएए इसकी एक संक्षिप ज़लत देखते हैं, अगर आप एक स्टूडेंट हैं और वोड मशीनिस्ट बनना चाहते हैं तो आस्ट्रेलिया पढ़ाई और सेटल होने के लिए दुनिया के सबसे पसंदीदा जगहों में से एक हो सकता है, ए इसे पोस्ट स्टडी वर्क विसा कहा जाता है, अगर आप स्टडी विजा में इंटरिस्टेड हैं और अपने लिए बेस्ट कॉलिजर्जर्ज और युनिवर्सिटीज के बारे में ज्यादा जानकारी चाहते हैं, तो स्टडी विजा से संबंधित हर जानकारी पाने के अगर अब तक की विडियो और जानकारी आपको पसंद आई है और भविश्य में भी इसी तरह के प्रयासों को जारी रखने के लिए आप हमारी टीम को अप्रीशियेट या प्रेरित करना चाहते हैं, तो कृपिया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को द चाहते हैं, तो आप हमारी Registered Migration Consultants की टीम के साथ एक Expert Counseling Session ले सकते हैं, हमारे माहर कंसल्टेंस आपकी प्रोफाइल के बारे में अच्छे से समीक्षा करके आप से डिटेल में चर्चा करेंगे, इस Expert Session से आपको हर मुमकिन Immigration Options को ढूरने में मदद मिलेगी, हम आपको आप तरसली से अपने Immigration की Opportunities के बारे में जानना चाहते हैं, तो अभी Description में दिये गए Booking Link पर क्लिक करें, और अपना Expert Session रिजर्व करें, हम अपने दुनिया भर के दर्शकों के लिए सभी तरह की Immigration की सेवाओं के साथ उन्हें One Stop Online Platform देते हैं, आप हमारे Immigration में माहर टीम के ज देशी Manpower हायर करने तथा वर्क और दूसरे वीजर्स की फाइलिंग वर अन्य संबंधित अक्टिविटीज में भी मदद करते हैं, इसलिए अगर आप Australia में अपनी कमपनी चला रही हैं, तो हम आपकी कमपनी के लिए Best Suitable Employees धूंडने में आपकी मदद कर सकते हैं, अगर अपनी Skill Assessment और Immigration के लिए अपनी Eligibility की Assessment खुद से करना चाहते हैं, तो Description में दिये Link पर क्लिक करें और अपनी Self Assessment खुद चेक करने के लिए हमारी App ही Download करें, अपनी Profile के बारे में और जानकारी के लिए हमारे Work Visa, Immigration और Skilled Migration की Filing से जुड़े सभी वीडियोस देखें, और हमा दबाएं ताकि आपको हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। हमें आशा है कि इस वीडियो से आपको Australia में आपके करिया की Opportunities के बारे में डिटेल जानकारी मिली होगी। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद और जल्द ही हम एक नए वीडियो के सा आप फिर मिलेंगे।